अस्सलाम वालेकुम, this is Anaya Khan और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है स्किन मैनेजमेंट। स्किन मैनेजमेंट क्या चीज़ है, तो इसके बारे में आज हम डिटेल से पढ़ेंगे। चलो जी, इस टॉपिक के ऑब्जेक्टिव क्या है? By the end of this presentation student will be able to define decubitus ulcer. Decubitus ulcer क्या चीज़ है, यानी बेड सोर या प्रेशर अल्सर क्या चीज़ है। List the cause of decubitus ulcer, decubitus ulcer किस चीज़ से काज होती है। Apply nursing intervention to prevent decubitus ulcer और नर्सिंग हम कैसे अप्लाई करेंगे एक डिक्यूबिटिक अल्सर के पेशेंट पे या एक प्रेशर अल्सर के पेशेंट पे हम नर्सिंग कैसे अप्लाई करेंगे। Identify risk factor of bed sore और बेड सोर के रिस्क फैक्टर क्या है वो हम आइडेंटिफाई करेंगे। अच्छा जी, तो तो प्रेशर अल्सर हमारे साथ क्या चीज़ है? Pressure ulcer is a localized is a with localized area with uh, a pressure ulcer is a wound with localized area of tissue necrosis. ये एक लोकलाइज्ड एरिया होता है वाउंड के, यानी ज़ख्म के एक लोकलाइज्ड एरिया होता है जो कि क्या होता है, जो कि वहाँ पे नेक्रोसिस हुआ हो। नेक्रोसिस मतलब सेल डेथ हुआ हो। जहाँ पे सेल डेथ हो जाए तो उस जगह को हम क्या कहते हैं, जब सेल डेथ हो जाए तो उसको हम नेक्रोसिस कहते हैं। तो जिस जगह पे टिश्यू डेथ हो जाए या सेल डेथ हो जाए एक लोकलाइज्ड एरिया पे जहाँ पे ज़ख्म बन जाए तो उसको हम प्रेशर अल्सर कहते हैं। It is also known as pressure sores और इसको हम प्रेशर सोर्स भी कह सकते हैं, बेड सोर्स भी कह सकते हैं या डिक्यूबिटिक अल्सर और डिस्टॉर्शन सोर भी हम कह सकते हैं। Depending on the depth of the ulcer, a pressure ulcer may be an acute wound or chronic wound. ये डेप्थ पे डिपेंड करता है, ये जो प्रेशर अल्सर होता है ना, ये डेप्थ पे डिपेंड करता है और ये एक्यूट वाउंड भी होता है और क्रॉनिक वाउंड भी हो सकता है। लाइक फॉर एग्जांपल, जैसे कि हमारे साथ एक एक्यूट वाउंड ऐसा है होता है कि बस वाउंड लग जाता है और जल्दी जल्दी से ये बढ़ता है, ठीक है ना, बहुत कम टाइम में ये बहुत ही बड़ा वाउंड बन सकता है। और क्रॉनिक वाउंड ऐसा है कि ये टाइम लेता है, मतलब टाइम के साथ साथ ये बढ़ता है, लेकिन ये ज़्यादा टाइम लेता है, ये स्लोली बढ़ता है। The underlying cause is pressure और ये टिश्यू प्रेशर, ये प्रेशर अल्सर किस वजह से काज होता है, तो ये प्रेशर की वजह से काज होता है। जब एक बोनी जगह, हमारे जिस्म का एक बोनी पार्ट दूसरे पार्ट से जब ये क्या हो जाए, जब एक बोनी जगह दूसरे सॉफ्ट टिश्यू की जगह से फ्रिक्शन कर ले या शेयरिंग फोर्स कर ले तो उस जगह पे क्या आ जाता है, उस जगह पे प्रेशर आ जाता है और उस प्रेशर की वजह से एक अल्सर बनता है, एक वाउंड बनता है। तो उस लोकलाइज्ड एरिया को जहाँ पे वाउंड बना है उसको हम प्रेशर अल्सर कह सकते हैं। Most pressure ulcer develop when soft tissue is compressed between a bony prominence and external surface form for a long a prolonged period of time for a prolonged period of time. ज़्यादातर प्रेशर अल्सर वहाँ पे बनता है जब किसी सॉफ्ट टिश्यू का, जब कोई सॉफ्ट टिश्यू दो प्रोमिनेंस बोनी टिश्यूज़ में कंप्रेस हो जाए तो उस जगह पे एक वाउंड बनता है और उस वाउंड को हम क्या कहते हैं, उस वाउंड को हम प्रेशर अल्सर कह सकते हैं। Two mechanism contribute to pressure ulcer development. दो मैकेनिज्म है जो कि जो कि हमने कंट्रीब्यूट किया है कि इस वजह से क्या होता है, प्रेशर अल्सर डेवलप हो सकता है। एक तो external pressure of that compressed blood vessels, एक एक्सटर्नल प्रेशर होता है जो कि ब्लड वेसल्स को कंप्रेस कर ले तो उस वजह से भी एक बाउंड बन सकता है जिसको हम प्रेशर अल्सर कह सकते हैं। या दूसरा ये है कि हमारे साथ अगर फ्रिक्शन हो जाए, मतलब कोई जगह किसी चीज़ से रगड़ ले या शेयरिंग फोर्स हो जाए तो उसकी वजह से भी हमारे स्किन पे क्या बन सकता है, हमारा जो ब्लड वेसल्स है वो इंजर्ड हो सकता है और उस जगह पे क्या हो सकता है, उस जगह पे प्रेशर अल्सर बन सकता है। फ्रिक्शन क्या चीज़ है? It is a force acting parallel to skin surface. ये एक फोर्स होता है जो कि पैरेलली जब एक बॉडी का पार्ट किसी चीज़ से पैरेलली फ्रिक्शन करे दूसरे आ, मतलब जब एक बॉडी का पार्ट दूसरी जगह से पैरेलली फ्रिक्शन करे तो उसको हम क्या कह सकते हैं, उसको हम फ्रिक्शन कह सकते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे साथ है शीट रबिंग। जब शीट रबर हो जाए तो उसको हम क्या कहते कह सकते हैं, फ्रिक्शन कह सकते हैं। शेयरिंग फोर्स क्या है? It is the combination of friction and pressure. ये हमारे साथ प्रेशर और फ्रिक्शन का कॉम्बिनेशन है। Commonly occur due to Fowler position. जब बंदा फॉलर पोजीशन पे हो या कोई पेशेंट फॉलर पोजीशन पे हो तो उस उस वजह से फ्रिक्शन और प्रेशर दोनों कंबाइन हो सकते हैं और उस वजह से फिर हमारे साथ शेयरिंग फोर्स आ जा आ जाता है जिसकी वजह से क्या बन सकता है, प्रेशर अल्सर बन सकता है। अच्छा जी, pathophysiology of pressure ulcer. Pressure ulcer के पैथोफिजियोलॉजी क्या है? फर्स्ट तो ये होता है कि एक सॉफ्ट टिश्यू जो है ना वो ओवरलाइंग हो जाए बोनी प्रोमिनेंस टिश्यूज बोनी प्रोमिनेंस जगह से, तो उस वजह से क्या हो सकता है, तो उस वजह से हमारे साथ प्रेशर आ जाता है जो कि नॉर्मल प्रेशर से ज़्यादा होता है। हमारे बॉडी के नॉर्मल कैपिलरी प्रेशर जो है ना वो उससे ज़्यादा हो सकता है, तो उस वजह से फिर हमारे बॉडी का जो ब्लड वेसल्स है वो टियरिंग हो जाता है या उसका ऑक्लूजन हो जाता है, ऑक्लूजन हो जाता है। तो उस वजह से हमारे जो टिश्यू है उसका परफ्यूजन रिड्यूस होता है और इस्केमिक नेक्रोसिस काज होता है। जब इस्केमिक नेक्रोसिस काज हो जाए तो उस वजह से उसको हम क्या कहते हैं, प्रेशर अल्सर या बेड सोर कह सकते हैं। चलो जी, उम्मीद है कि आप लोगों को प्रेशर अल्सर की समझ आ गई होगी कि प्रेशर अल्सर क्या है और ये किस वजह से काज होती है। नेक्स्ट टॉपिक में हम इसके रिस्क फैक्टर पढ़ेंगे। पैथोफिजियोलॉजी ऑफ प्रेशर अल्सर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है एमसीक्यूज़ के लिए, तो उम्मीद है कि आप लोग इसे मेमोराइज़ कर लें। नेक्स्ट टॉपिक में मिलते हैं। चलो जी, अल्लाह हाफिज़।